देखे फ्रेंड्स राधे राधे वेल्कम तू माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको तीन चार नंबर लग्डू कोपाल जी के लिए ये कोटन की प्यारी सीटरेस बनाना बताऊंगी देखे फ्रेंड्स देखे फ्रेंड्स इसे बनाने के लिए यहां पर मैंने simple cotton का fabric लिया है आप किसी भी तरह का fabric ले सकते हैं यहां मैंने printed fabric लिया है और देखे इसकी width है 3 इंच तीन इंच यह मैंने चुडाई में कट किया है और इसकी लंबाई है 21 इंच 21 इंच मैंने इसको नबाई में कट किया है और इस तरह से मैंने इसको डबल फोल्ड कर दिया है यहां पर मैंने इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर दिया है और डबल फोल्ड करने के बाद यहां से जो हमारी यह खुले वाली साइड है यहां से हम साथ इंच पर एक शान लगाएंगे इस तरह से अब हम इसको इस तरह से अंदर पोल्ड करेंगे थोड़ा सब पोल्ड करने के बाद इसको इस तरह से रखेंगे और पहले यहां से हम यहां तक सिलाई मारेंगे अब देखे इस तरह से छोटी छोटी हम प्लेट्स डालेंगे इस तरह से देखे जब हमारी पहली प्लेट्स खत्म हो जाए तो हम यहां पर दूसरी प्लेट्स डाल देंगे तो थोड़ी थोड़ी दूर पर हम प्लेट्स डालते जाएंगे और जहां पर हमने यह निशान लगाया था वहां तक हम प्लेट्स डालेंगे इस तरह से देखे अब देखे आगे हम यहां पर प्लेट्स मेरे डालेंगे जहां पर इतनी चिलाई यहां पर ऐसी लगाएंगे देखिए हम नेक्स्ट जो हमने यहां पर निशान लगाया था उछार्टande your leavesrix के बाद वहां पर हम दुबारे से मिलेट्स डालने श्टार्ट ? देखिए इधर वाली साइड भी बीज में हमने यहां पर सीधा बनाया उसके बाद फिर से हम यहां पर प्लेट्स डालेंगे देखिए अब इधर वाली साइड से भी हम थोड़ा थोड़ा कपड़ा अंदर की तरफ पोल्ड कर लेंगे इस तरह से इस तरह से लोग हो जाएगा यह हमारा और एक प्लेट्स यहां पर डालेंगे और इस सलाई को हमें इधर वाली साइड से भी लोग कर देंगे अब देखिए इस तरह से हमारे बन कर त्यार हुए है अब देखिए फ्रेंट्स यहां पर मैंने एक पट्टी और कट की है और इसकी यहां पर चोड़ाई हमने डेड़ इंच के करीब ली है और नबाई हमने ऐसे ही ले ली है थोड़ा से लंबा कट किया है अब देखिए यहां से हम इसको इस तरह से रखेंगे और यहां से यहां तक लाश्ट तक हम यहां पर एक सिलाई लगा लेते हैं देखे फ्रेंड्स यहां से यहां तक मैंने एक सिलाई लगा ली है अब देखे यहां पर हम इस तरह से इसको सीधी तरफ पल्टेंगे और इस तरह से देखे इसकी पाइपी पाइपीन निकल लेंगे इस तरह से यह बहुत ही असानी से हमारी पाइपीन निकल जाएगी आप चाहे तो यहां पर रेडिमेड पाइपीन पाभी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से आप यहां पर एक सिलाई लगा लीजिए देखे प्रेंट्स यहां पर हमने यह अच्छी तरह से पाइपीन को निकाल लिया है और देखे कितनी फिनीशिंग के साथ हमारी यह पाइपीन निकल कर आई है अब देखे इस तरह से हम इसको ग्राबर फोल्ड करेंग और यहां पर आप एक पट्टी ले लीजिए देखे मैंने छोटा सा पीस कट किया है इसकी जितनी हमारी यह लेंथ है उसके हिसाब से और एक्स्ट्रा बज़ेगा आप उसको कट कर सकते हैं देखे इस तरह से हम यहां से यहां तक रख कर इसके उपर दोनों को मिलाते हुए यहां पर एक सिलाई लगाएंगे देखे फ्रेंड्स यहां तक हमारी ड्रेस का लूप कुछ है इस तरह से आया है अब देखे यहां पर मैंने एक पट्टी और कट की है आप अपने हिसाब से इसको लमाई में कट कर सकते हैं और यहां पर डेड़ी इंच मैंने इसको को चोड़ दिया है और इस तरह से हम गले में पहनाने के बाद इस तरह से बैक की तरफ कोल्ड करते हुए यहां से इस तरह से हम इसको आगे की तरफ बान देंगे और धोती बताने का तरीक अपसंद आया हुगा थैंक्यू पूरवाची मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए रादे रादे